सर्दी आ गई है और ऐसे में लोग अपने शरीर को गर्म रखने लिया और एनर्जी देने केे लिए कई जतन करते हैं ऐसे में सर्दी में लोग गर्म दूद में हल्दी डाल कर पीते हैं इससे उनके शरीर में 오른ी बनी रहती है। उन्हें ठंड ना लगे, इसलिए वो सर्दी जुखाम, खासी और बुखार जैसी परिशानी उसे बचने के लिए भी हल्दी वाला दूद जरूर पीते हैं। वैसे तो सर्दी में ही क्या हर सीजन में हल्दी वाला दूद पीना चाहिए। इससे इम्म्यूनिटी बढ़ती है और शरीर को ताकत मिलती है। लेकिन अगर कोई सर्दी में इससे पीता है तो उसे इसका स्यादा फायदा मिलेगा। ऐसे में चलिए इस वीडियो में आईए जानते हैं सर्दी वाले दूद पीने से क्या फायदे हो सकते हैं। और क्या हर कोई इससे पी सकता है। यही नहीं इससे कैसे तयार करना है और कैसे पिया जाएगा इसके बारे में भी आपको हम बताएंगे। वीडियो को आखर तक जानकारों के माने तो सर्दियों में अगर कोई हल्दी वाला दूद पीता है तो इससे उनके सेहत को काफी लाब मिलता है। हल्दी में भारी मात्रा में करक्यूमिन और फ्लिविनॉइड जैसे पोशक ततु पाये जाते हैं जिससे आप सर्दी जुकाम जैसी परिशानियों से बच सकते हैं। यही नहीं इसमें एंटिबाटिक, एंटिसेप्टिक और हीलिंग जैसी फ्रॉपर्टीज होती हैं। हल्दी आपके ब्लड प्रेशर को भी कंट्रोल करती है। एक्सबर्ट्स का मानना है कि सर्दी में हल्दी को दूद में मिला कर पीने से कई फायदे होत हैं लेकिन गर्मी के मौसम में इसका कम सेवन किया करें। चलिए अब आपको बताते हैं कि आखर हल्दी वाला दूद तयार कैसी करना है। हल्दी वाला दूद बनाने के लिए सबसे पहले आप दूद ले उसमें एक चुटकी हल्दी और काली मिर्च पाउडर डाले इसके पाद उसे हिला कर पी लें। जानकारों के बारे तो इस दूद को दिन में केवल एक बार पिया करें। इससे आपका पेट गर्म हो जाएगा। ज्यादा पिएंगे तो समस्या भी हो सकती है। ध्यान रहे कभी भी हल्दी को पानी से नहीं पिया कीजिए। ऐसा इस दी क्यो हल्दी वाला दूद ब्लड प्रेशर को कम करता है। ऐसे में जिन लोगों को ब्लड प्रेशर की परिशानी हैं उन्हें हल्दी वाला दूद नहीं पीना चाहिए। यही नहीं जिन लोगों को दूद से अलरजी हैं उन्हें भी हल्दी वाले दूद से दूर रहना और ब्लोटिंग जैसी परिशानी होती है उन्हें भी इस से बचना चाहिए और इसका परहेज करना चाहिए इन लोगों को डॉक्टर से संपर्थ भी करना चाहिए फिलाल के लिए इस वीडियो में इतना ही तमाम और हेल्ज टिप्स के लिए आप लोकमत हिंदी को बजरू की जी